हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं प्रीति मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ इस छोटे से प्यारे से चैनल P2 Education में। आज मैं आप लोगों को class 9 के चैप्टर 15 बरगीत का पोएम एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसमें माधवदेव ने इस पोएम में क्या बताया है, इसमें यशोदा माँ और श्री कृष्ण के वात्सल्य प्रेम के भाव को वर्णन किया है। ठीक है, तो चलिए हम पहले पोएम का पहला स्टेंजा देखते हैं। मेरो माई ओहो यशोवा आजू माहू बड़ही भुकारी, जो कुछु लावने हमको देहले नाही खावले सोही रुखारी। मतलब क्या है इस लाइन का मतलब, मेरो माई मतलब मेरी म-, माई, ओहू ओह यशोवा, यशोदा क्या थी, श्री कृष्ण की माँ थी। आजू हम बड़ी भुकारी। श्री कृष्ण क्या करते हैं, क्या कहते हैं, ओ मेरी माँ यशोदा आज हमें बहुत भूख लगी है, आज हमें बड़ी भूख लगी है। आज हमू मतलब मुझे, बड़ी मतलब बहुत, भुकारी मतलब भूख लगी है, आज मुझे बहुत भूख लगी है। जो किछु लावने हम हमको देहले मतलब जो कुछ भी लाकर आपने मुझे दिया खाने को, जो कुछ भी लाकर आपने मुझे दिया, ना ही खाओलो सोही रुखारी, मतलब ना ही मतलब नहीं, खाओलो मतलब खाया, सोही मतलब वह, रुखारी नहीं खाया क्योंकि वो क्या थे, बहुत रूखे थे। तो पहला लाइन में श्री कृष्ण क्या कहते हैं अपनी माँ से, वो कहते हैं कि ओ मेरी माँ यशोदा आज मुझे बड़ी भूख लगी है, जो भी कुछ आपने मुझे ला कर दिया खाने को वह मैंने नहीं खाया क्योंकि वो बहुत रूखे थे। नेक्स्ट है, हामू विहानत खेरी खेलावत आजू किछहु नाही खावतारी, तुमही हमको नाही डाकल माई भूखही बर दुख पावतारी, खाली उदारे हरि अत निवेशिय देखत बोलत वाणी। मतलब हमू बिहानत खेरी खिलावत, इस लाइन का मतलब क्या है, हमहू मतलब हम मतलब मैं, विहानत मतलब सुबह से, खेली खिलावत मतलब खेल कूद कर रहा हूँ। श्री कृष्ण क्या बोलते हैं कि मैं आज सुबह से खेल कूद रहा हूँ, आज किचहू नाही खावतारी मतलब आज किचहू मतलब कुछ भी, ना, नाही मतलब नहीं, खावतारी मतलब खाया, आज मैंने क्या किया, सुबह से मैंने कुछ नहीं खाया, मैं सुबह से खेल कूद रहा हूँ। तुम ही हमको नाही डाकल माई, तुम ही मतलब तुम, श्री कृष्णा अपनी माँ से क्या कह रहे हैं कि तुम ही, आपने भी मुझे नहीं बुलाया, डाका डाकल मतलब बुलाना, आपने भी आज मुझे नहीं बुलाया। भूख ही बर दुख पाओ तारी मतलब भूख से मुझे बहुत दुख लग रहा है। खाली उदरे हरि हाथ निवेशिय देखत बोलत बानी, मतलब खाली उदर मतलब खाली पेट, हरि हरि कौन है, श्री कृष्ण, खाली पेट श्री कृष्ण क्या करते हैं, हाथ निवेशिय मतलब अपने पेट में क्या करते हैं, हाथ फेरते हुए कहते हैं अपनी माँ यशोदा से कि आज आपने भी हमें नहीं बुलाया और भूख से मुझे बहुत दुख लग रहा है। ठीक है, तो पहला स्टेंजा में क्या है, माता यशोदा से श्री कृष्णा कहते हैं कि हे मैया, आज मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, मुझे बड़ी भूख लगी है। जो कुछ भी आपने मुझे खाने को दिया वह मैं नहीं खाया क्योंकि वह बहुत रूखे थे। आज सुबह से, बिहानत मतलब आज सुबह से मैं खेल कूद रहा हूँ और आज कुछ नहीं खाया और आपने भी मुझे नहीं बुलाया। तुमहु हमको नाही डाकल मतलब आज आपने भी मुझे नहीं बुलाया। भूख ही बड़ दुख पावतारी मतलब भूख से मुझे बहुत दुख लग रहा है। खाली उदरे हरी हाथ मतलब अपने खाली पेट में हाथ फेरते हुए कहते हैं कि आज आपने भी मुझे नहीं बुलाया और मुझे बहुत भूख लग रहा है। ठीक है, अपनी माँ यशोदा जी से कह रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, आपनु तन तनिया कहू देखी देखही माई नयने झुरावत पानी। आपनु मतलब अपने, तन तनया कहू मतलब अपने बच्चे, अपने बच्चे की दुख देखकर माई, माँ यशोदा क्या करती है, अपने आंखों से, उनके आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। अपने बच्चे के दुख को देखकर माँ यशोदा की आंखों से आंसू बहने लगते हैं। पूत पूत बोली औचल मोचल श्याम शरीरक धूल। पूत पूत मतलब बेटा बेटा, बोली मतलब बोलकर, बेटा बेटा बोलकर, ओचल मतलब अपने आंचल से, मोचल, मोचल मतलब पोछना, अपने आंचल से श्री कृष्ण के शरीर में लगे धूल को पोंछकर उन्हें बेटा बेटा बोलकर अपने आंचल से उनके शरीर का धूल पोंछती हैं। मेरा बाप बोली चीर पियावत बाहू मेली कोले तुली। मतलब मेरा बाप, यहाँ बाप का मतलब क्या है, मेरा लाल। श्री कृष्णा को कहती हैं कि हे मेरे लाल, बोली चीर पियावत, चीर मतलब दूध, मेरा लाल बोलकर उन्हें दूध पिलाती हैं। बाहू मतलब हाथ, मेली मतलब फैलाकर, गोली मतलब गोद में, अपना हाथ फैलाकर श्री कृष्ण को अपने गोद में बिठाकर क्या करती हैं, उन्हें बेटा बेटा कह, मेरा लाल कहकर उन्हें दूध पिलाती हैं। नेक्स्ट है, योही निजानंद सुख ही संपूर्ण सो हरि मानुष भवतारी। तो यहाँ माधवदेव क्या कहते हैं, योही निजानंद, श्री कृष्णा को कहते हैं कि वो क्या हैं, भगवान है, निजानंद है, जिनके पास आनंद की कमी नहीं है, सुखों से परिपूर्ण है, जिनके पास हर प्रकार के सुख है, वह क्या कर रहे हैं, एक मनुष्य के रूप धारण कर कर श्री कृष्ण लीला कर रहे हैं। और वह उनके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, परंतु उन्हें वह अपनी माँ यशोदा के स्तन से दूध पीकर ही संतुष्टि प्रकट कर रहे हैं। यह मनुष्य के रूप में धारण करके श्री कृष्ण क्या कर रहे हैं, लीला कर रहे हैं। यशौ यशोवा भा यशोभाउक तनपाही संतुष्ट, मतलब अपनी माँ यशोदा के स्तन से निकले दूध को पीकर क्या कर रहे हैं, संतुष्टि प्रकट कर रहे हैं। दीन माधव रस गावतारी, तो माधव जी क्या कर रहे हैं, उनकी इसी वात्सल्य रस प्रेम की, उनकी यही लीला की वर्णन करते हुए अपनी कविता में बतलाते हैं। ठीक है, तो चलिए एक बार हम लोग शुरू से पहले बता देती हूँ। यहाँ पे क्या बोला है, माता यशोदा से श्री कृष्णा कहते हैं कि हे माँ, आज मुझे बड़ी भूख लगी है और आपने मुझे जो खाने को दिया था रूखा सूखा वो मुझसे नहीं खाया गया, और आज सुबह से मैं खेल रहा हूँ, आपने भी मुझे खाने को नहीं बुलाया, आपने भी मुझे खाने को नहीं बुलाया और मुझे बहुत भूख लगी है। अपने पेट में हाथ फेरते हुए ये सब माता यशोदा से वह कहते हैं और माता यशोदा उनकी यह बातें सुनकर उनके आंखों से क्या होता है, अपने बेटे का दुख देखकर मा, माता यशोदा के आंख से पानी गिर, आंसू गिरने लगते हैं और अपना बेटा बेटा बोलकर उनके शरीर की धूल पोंछती हैं और उन्हें अपनी गोद में सुलाकर दूध पिलाती हैं। और जो माधव देव थे, कवि माधव देव ने क्या किया, श्री कृष्णा की इसी लीला को प्रकट करते हुए इसमें बताया है। तो आज के लिए इतना ही। क्वेश्चन आंसर्स मैं नेक्स्ट वीडियो में डाल दूंगी। Thank you, जय हिंद।